Hi everyone, welcome to our channel. My name is Rudra और आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि function के parameters और arguments के बारे में। इससे पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को functions के बारे में बताया था और मैंने आप लोगों को बताया था कि function काम कैसे करता है और function को यूज़ करके कैसे आप चीज़ों को ऑटोमेट कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पे हम लोगों का एक छोटा सा ट्विस्ट है। ओके, मैं आप लोगों को डिफरेंट टाइप ऑफ functions के बारे में बताऊंगा, क्योंकि function के साथ साथ अगर आप लोग parameters को इंक्लूड कर देते हो then that is a game changing thing. तो चीज़ ये है कि यहाँ जो पिछले हम लोगों ने functions क्रिएट किए थे, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे हम लोगों ने एक function क्रिएट क्रिएट किया था, बट यहाँ पे इस function में ये जो यहाँ पे हमारा जो ब्रैकेट है, ब्रैकेट के अंदर हम लोगों ने कोई वैल्यू नहीं दिया था। बट अभी हम लोग जो सीखेंगे उसमें हम लोग इस ब्रैकेट के अंदर वैल्यू देंगे। जैसे let suppose कि हमें एक दुकान से जाके दूध लाना है, ओके, तो दूध एक पैकेट का प्राइस बीस रुपये है। तो मैं चाहता हूँ कि मुझे ये एक कॉस्ट बताए कि मे बी पाँच दूध पैकेट का प्राइस कितना है या फिर छः दूध पैकेट का प्राइस कितना है। तो पहले हम लोग एक function क्रिएट करेंगे, तो function का नाम रहेगा गेट मिल्क और इस गेट मिल्क के अंदर हम लोग एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे। ये जो है जो पैकेट्स है ये एक वेरिएबल है, ओके, तो जब हम लोग इस चीज़ को कॉल करेंगे, गेट मिल्क को कॉल करेंगे और उसमें हम लोग एक वैल्यू देंगे, let suppose कि तीन या चार या दो, ऐसे जब हम लोग इस वैल्यू देंगे तो ये वैल्यू इस पर्टिकुलर वेरिएबल में सेव हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद इस वेरिएबल को हम लोग अपने function में यूज़ कर सकते हो। जैसे let suppose कि हम लोगों ने पूछा कि भाई दूध का दाम कितना है, मुझे कितना पैकेट दूध लाना है, तो function हम लोग हम लोगों ने क्रिएट किया कि गेट मिल्क वाला, उसमें हम लोगों ने लिखा कि पाँच पैकेट हमें दूध खरीदना है। और जब हम लोग function के अंदर आते हैं तो हाँ भाई पाँच पैकेट पैकेट दूध का दाम कितना होगा, तो पाँच पैकेट दूध का प्राइस हम लोग यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट कर दिए जिसका नाम है कॉस्ट, जिसमें कि हमारा ये पूरा पैकेट के जो पाँच पैकेट दूध का प्राइस आएगा। तो पैकेट हम लोगों ने यहाँ पे जो वेरिएबल है उसको डिफाइन कर लिया। तो पैकेट का जो वेरिएबल है, let suppose हम लोग दो दूध लाने वाले हैं, तो दो पैकेट का प्राइस यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे बीस, क्योंकि एक पैकेट का प्राइस बीस है। और उसके बाद हम लोग एक अलर्ट फंक्शन क्रिएट करके बताएंगे कि कितना हम कितना प्राइस है टोटल पाँच पैकेट दूध का, the cost of packets और the cost of, यहाँ पे हम लोगों ने पैकेट लिख दिया, तो the cost of this much packet of milk is this much. Okay, let suppose दो पैकेट खरीद रहे हैं तो the cost of two packet of milk is यहाँ पे जो कॉस्ट है फोर्टी रुपीज़। ओके, तो हम लोग यहाँ पे जो गेट मिल्क में अंदर let suppose कि मुझे पाँच दूध खरीदना है या छः दूध खरीदना है या पाँच, तो यहाँ पे हम लोग उस function को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो let's understand this in a practical way, जिसमें कि आप लोगों को बेटर समझ में आएगा।
सो uh, यहाँ पे हम लोग चलते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम लोगों ने एक function डिफाइन किया, function, उसके बाद function का नाम रहा गेट मिल्क। मैं आप लोगों को थोड़ा सा जूम कर करके बताता हूँ। ओके, तो हम लोगों ने यहाँ पे एक function क्रिएट किया, function का नाम रह गया गेट मिल्क, हमें मिल्क लाना है। यहाँ पे हम लोग पैकेट ऑफ मिल्क यहाँ पे डिफाइन कर दिए। उसके बाद हम लोगों ने एक वेरिएबल क्रिएट किया कॉस्ट वाला, और हम लोगों ने फिर पैकेट इनटू कॉस्ट, जो हम लोग मैथमेटिकल चीज़ें हम लोगों ने एरिथमेटिकल चीज़ें जो हम लोगों ने पढ़ा था। फिर हम लोगों ने यहाँ पे डिफाइन किया the cost of packet, जो हम लोगों ने कंकैटिनेशन पढ़ा था उसको हम लोग यूज़ किया, और हम लोग को एक अलर्ट फंक्शन क्रिएट किया। ओके, फिर उसके बाद let suppose कि मुझे गेट मिल्क लिखना है, let suppose मुझे पंद्रह मिल्क पैकेट चाहिए, मैंने यहाँ पे पंद्रह लिख दिया। आ, जब हम लोग कंट्रोल एंटर दबाते हैं तो आप लोग यहाँ पे दिखा रहा है the cost of fifteen of milk is three hundred rupees. Okay right, तो ये हमारा था कि आप लोग कैसे function में यहाँ पे आप लोग parameters को यूज़ कर सकते हो, function के अंदर आप लोग कैसे वैल्यू और इनपुट ले सकते हो। Okay, which is very very interesting. So function के अंदर जब हम लोग इनपुट लेते हैं और उसको हम लोग अपने इस function के अंदर जो हमारा इंस्ट्रक्शन होता है उसके अंदर यूज़ करते हैं, उसको हम लोग यहाँ पे इस चीज़ को हम लोग एज ए वेरिएबल देखते हैं। इसके अंदर हम लोग जो भी वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं वो इस वेरिएबल के अंदर आता है, और इस पर्टिकुलर function के अंदर ये एज ए वेरिएबल काम करता है। So you can do a lot of things with this. I will show you an example. तो मैंने यहाँ पे क्या किया है कि आपके लाइफ में कितना टाइम बचा है उसका हम लोगों ने एक uh, यहाँ पे एक function क्रिएट किया हुआ है। तो जब आप लोग अपना एज एंटर करोगे तो ये आप लोगों को शो करेगा कि आपके पास अपने लाइफ में कितना दिन है। ओके, तो मैं इसको यहाँ पे नीचे ले जाता हूँ। ओके, तो हम लोगों ने पहले क्या किया, एक function क्रिएट किया टाइम we have. Okay, ये हो गया हमारा function कि हमारे पास पूरे लाइफ में कितने दिन है। ओके, हमारा let suppose कि यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल लिया है कि मुझे अस्सी साल ज़्यादा से ज़्यादा जीना है। ओके, तो अस्सी साल के अंदर अभी अगर मैं अस्सी साल में मेरा डेथ होता है तो मेरे पास कितना टाइम है टोटल अपने सारे काम करने के लिए। तो let suppose कि वेरिएबल हम लोगों ने यहाँ पे क्रिएट किया, ठीक है, यहाँ पे एज इसके अंदर डालना है जब आप लोग इस function को कॉल करेंगे। यहाँ पे मैंने function को कॉल किया है टाइम्स we have twenty four करके। तो वेरिएबल हम लोगों ने पहला क्रिएट किया है कि ईयर्स we have, कि हाँ हमारे पास साल कितने हैं। ओके, तो अस्सी से जब हम लोग माइनस कर देते हैं अपना एज, फॉर एग्जांपल मेरा एज अभी चौबीस है, तो अस्सी से जब हम लोग चौबीस को माइनस कर देंगे तो जितना भी वैल्यू आएगा वो यहाँ इसके अंदर हम लोग इसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो ओके, तो उस वैल्यू को हम लोग स्टोर कर दिए ईयर्स we have में। ओके, तो अभी हम लोग क्या करेंगे कि वेरिएबल हम लोग ये क्रिएट करेंगे कि हमारे पास महीने कितने हैं, अभी पूरे लाइफ में हमारे पास कितने महीने बचे हुए हैं। तो years we have into twelve, अगर हम लोग ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको पता चल जाएगा कि कितने महीने बाकी है। वेरिएबल हम लोग क्रिएट किए कि वीक्स की कितने वीक हमारे पास है।
हमारे पास हफ्ते कितने हैं पूरे ज़िंदगी में, तो years we have into fifty two, क्योंकि आ, एक साल में फिफ्टी टू वीक्स आते हैं। उसके बाद वेरिएबल हम लोगों ने क्रिएट किया डेज़ का कि कितने दिन है हमारे पास, एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन है, तो आप लोग three sixty five days. Okay, तो यहाँ पे फिर मैंने एक अलर्ट फंक्शन क्रिएट किया जिसमें कि मैंने कंकाटिनेशन को यूज़ करके बताया कि you have this much months, this much weeks and this much days. Okay, so I hope कि आप लोगों को यहाँ तक पूरा कंप्लीटली समझ में आया होगा। अभी हम लोग क्या करेंगे, the times we have, यहाँ पे जो हम लोगों ने जो फंक्शन क्रिएट किया हुआ है उस फंक्शन को कॉल करेंगे। मैंने आप लोगों को बताया था कि फंक्शन को कॉल कैसे करते हैं। ओके, let's suppose कि right now I am thirty year old, let's suppose. Okay, तो जैसे ही मैंने यहाँ पे थर्टी ईयर ओल्ड कर दिया, यहाँ पे जैसे कंट्रोल एंटर में दबाता हूँ तो you have six hundred months, twenty five hundred, twenty six hundred weeks, eighteen thousand two hundred fifty days to live. Okay, तो हमारे पास टोटल इतना टाइम है। गाइस, हमारे लाइफ में हमारे पास बहुत कम टाइम होता है, बट इन्हीं कम टाइम में हम लोगों को हर चीज़ों को time management is very very crucial and very very important. So try to you know make something like this कि आप लोग कैसे इन functions को यूज़ करके डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें, जैसे बी एम आई कैलकुलेटर हो गया, अपना एज कैलकुलेट करना या फिर फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट करना, तो ऐसे सारे जितने भी मैथमेटिकल ऑपरेशंस functions आप लोग यूज़ करके कोई भी चीज़ें बनाना चाहते हो तो वो आप लोग बनाना बना बना सकते हो। ओके, सो ये हो गया हमारा पूरा कैसे आप लोग फंक्शन को यूज़ करके आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें बिल्ड कर सकते हो, और मैं आप parameters और वेरिएबल्स को कैसे यूज़ करके कि आप अपना फंक्शंस को रन कर सकते हो। सो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। हम लोगों ने फंक्शन के बारे में दो चीज़ें सीखा। तो पहले तो हम लोगों ने फंक्शन हम लोगों ने क्रिएट किया कि फंक्शन होता क्या है, उसको यूज़ करके कैसे आप अपना टाइम रिड्यूस कर सकते हो। और फंक्शन के अंदर हम लोगों ने जैसे गो होम फंक्शन किया क्रिएट किया था कि हम लोगों ने बताया कि फंक्शन को कॉल कैसे करते हो, और उसके बाद मैंने आप लोगों को फंक्शन के अंदर आप लोग वैल्यू कैसे ऐड कर सकते हो उसके बारे में भी मैंने आप लोगों को बता दिया। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को इंटरेस्टिंग लगा होगा। हम लोगों ने जो एज कैलकुलेटर क्रिएट किया, I hope कि आ, आप लोग जैसे ही मैंने क्रिएट कर रहा हूँ तो I hope कि आप लोगों को इसमें समझ में आया होगा। So if you have any doubt please ask me in the comment section, और आप इस पेज का स्क्रीनशॉट्स ले सकते हो अगर आप लोग डायरेक्टली मेरे साथ कोड कर रहे हो तो प्लीज़ do it. और that's it guys, that's it for today. Thank you, I will see you in the next video. हम उसमें उसमें और फंक्शन के बारे में थोड़ा और ज़्यादा एक्सप्लोर करेंगे and will get to know function a lot more better. Bye bye, I will see you in the next one.